नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका THE STUDY WITH ASK में। आज हम संविधान में ONELINER के माध्यम से आज हम संपूर्ण संविधान का अध्ययन करेंगे, जिसमें लगभग हमारे संविधान के 500 से भी अधिक ONELINER प्रश्न हैं, जिसको हम बारी बारी से देखेंगे। जहां पर व्याख्या की आवश्यकता होगी हम वहां पर व्याख्या अवश्य करेंगे, बाकी हम ONELINER के हिसाब से ही पढ़ते हुए चले जाएंगे। तो हम शुरू करते हैं आज की Class। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए आमंत्रित करें। तो शुरू करते हैं आज हम अपना पहला। तो संविधान में आज हमारा ONELINER में पहला प्रश्न है, शासन की एकात्मक पद्धति का लाभ है। तो जो शासन की एकात्मक पद्धति का लाभ है, तो हमारा संविधान कैसा है? यह संघात्मक के साथ साथ एकात्मक है। तो यह एक दृढ़ राज्य की परिकल्पना है। जिस संविधान द्वारा, जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियमन किया गया, उसके सदस्य कौन थे? तो हमारे संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित हुए सदस्य थे, क्योंकि 10 लाख पर हमारे एक प्रतिनिधि निर्वाचित हुए थे संविधान सभा में जाने के लिए। भारत की अंतःकालीन संसद में कितने सदस्य थे? तो दो सौ छियानवे सदस्य थे। कुल सदस्यों की संविधान सभा में तीन सौ नवासी सदस्यों की आवश्यकता के लिए सीटें आवंटित की गई थी, लेकिन देशी रियासतों ने उनमें भागीदारी नहीं की, तो अंतःकालीन संसद जो हमारी थी उसमें दो सौ छियानवे सदस्य पहुंचे थे। प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन कब किया गया था? तो प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन ये 1921 में किया गया था। भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी? तो भारत की संविधान सभा कैबिनेट मिशन जो हमारा आया था, कैबिनेट मिशन का प्लान था, तब जाके हमारे भारत की संविधान सभा बनाई गई थी। तो भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? तो वर्तमान जब पहले 9 दिसंबर को बैठक हुई थी तो उसके अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा बने थे, लेकिन जब 11 दिसंबर को दूसरी बैठक, जिसको प्रथम अस्थायी बैठक माना जाता है, तो उसके अस्थायी अध्यक्ष हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने। और जब तक हमारी संविधान सभा का काम संविधान बनाने का पूर्ण नहीं हो गया, तब तक उसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही रहे और आगे चल कर के इनको भारत का प्रथम राष्ट्रपति निर्वाचित किया गया।
संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो संविधान के जो हमारे लोकतंत्र आदर्श, इन सबको हम प्रस्तावना में देख सकते हैं। और जो प्रस्तावना हमारा है, ये इसी को हम उद्देशिका या प्रियाम्बुल कहते हैं। तो उद्देशिका प्रस्ताव हमारा जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में पेश किया था। लोकप्रिय प्रभुसत्ता का का मतलब क्या है? तो लोकप्रिय प्रभुसत्ता है जनता के प्रतिनिधि का प्रभुत्व। तो जनता के जो प्रतिनिधि का प्रभुत्व होता है उसी को लोकप्रिय प्रभुसत्ता कहते हैं। भारत पूर्ण संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य कब बना? तो हमारा भारत 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया तो उस दिन भारत पूर्ण संप्रभु लोकतांत्रिक गणतंत्र बन गया और 26 जनवरी 1950 को हमारे संविधान को पूरे देश में लागू कर दिया गया। तो संविधान के उद्देशिका यानी कि प्रस्तावना का संशोधन कितनी बार किया गया था? तो यह एक बार अभी तक किया गया है, जब संविधान में बयालीसवां संशोधन हुआ था 1976 में। इसके माध्यम से हमारे संविधान में सिर्फ एक बार प्रस्तावना में संशोधन किया गया और उसमें कुछ शब्द जोड़े गए। तो अभी हम आगे बताएंगे कौन कौन से शब्द, आपको पता ही है कि तीन शब्द जोड़े गए थे। हमारे संविधान की प्रस्तावना में उल्लेख नहीं है, तो हमारे संविधान में वयस्क मताधिकार का उल्लेख नहीं किया गया है। संविधान के निर्माताओं के मनोभाव और आदर्श प्रतिबिंबित होते हैं, तो उद्देशिका में हमारे संविधान के निर्माताओं के मनोभाव और आदर्श प्रतिबिंबित होते हैं। भारत के संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहाँ पर हुआ है? तो संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहीं पर भी नहीं हुआ है। भारत के संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? तो भारत के संविधान में हमारे भारत को राज्यों का संघ रूप में वर्णन हुआ है कि भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा। अब देख लीजिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में यह घोषणा की गई है, इंडिया अर्थात भारत क्या होगा? तो इंडिया अर्थात भारत हमारा राज्यों का एक संघ होगा। संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो यही अभी हमने ऊपर आपको बताया कि राज्यों का संघ कहा गया है। शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका किसकी दो महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं? तो सरकार का संघीय स्वरूप की ये विशेषताएं हैं। शक्तियों का विभाजन जो है या स्वतंत्र न्यायपालिका सरकार के संघीय स्वरूप का विशेषता है। भारत में संघ राज्य क्षेत्रों की संख्या कितनी है?
तो उस समय जब हमारा संविधान बन रहा था तो उस समय तो सात थी, लेकिन वर्तमान में हमारे पास आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। भारत संघ में कितने राज्य हैं? भारत संघ में 2014 में जब हमारा तेलंगाना राज्य बना था तो उस समय तो उनतीस राज्य थे, लेकिन आगे चल करके 2019 में हमारे संविधान में संशोधन करके जम्मू कश्मीर जो राज्य हुआ करता था उसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। तो इस समय हमारे भारत में 28 राज्य हैं और आठ संघ राज्य क्षेत्र हैं, मतलब कि केंद्र शासित प्रदेश हैं। आगे हम देख लेते हैं, लक्काद्वीप, मिनिकाय और अमीनी द्वीपी द्वीप का नाम बदलकर लक्षद्वीप किस वर्ष में संसदीय अधिनियम द्वारा किया गया था? तो जो हमारा लक्षद्वीप जो हमारा है, जो कि हमारे केरला के पश्चिम में है, तो यह जो लक्षद्वीप हमारा है, इसका पहले नाम लक्का द्वीप, मिनिकाय द्वीप और अमीनी द्वीप आदि हुआ करता था। तो इसको 1973 में बदल करके लक्षद्वीप नाम संसद द्वारा अधिनियमित किया गया। 1956 में राज्यों का पुनर्गठन करने से हमारे जो 1956 में राज्यों का पुनर्गठन हुआ, जिसकी फजल अली आयोग बना था, तो उन्हें उसने 14 राज्य और 6 संघ राज्य क्षेत्र बनाने की मांग की थी कि भारत में 14 राज्य और 6 संघ राज्य क्षेत्र बनाए जाएं। भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? अभी हमने आपसे चर्चा की कि हमारा भारतीय संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। हमारे भारतीय संविधान को कब अपनाया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को अपनाया गया। संविधान का प्रारूपण पूरा हुआ था, तो वही हमारे संविधान का बनना कब पूरा हुआ? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया। समग्र रूप से भारतीय संविधान हमारा कब लागू हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को हमारे संविधान को पूरे भारतवर्ष में लागू कर दिया गया। भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो यह sir B V B N Rao थे, जो हमारे संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे। और हमने जैसे अभी बताया था कि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। और वही प्रश्न देखिए अब दोबारा पूछा गया है, भारतीय संविधान की रचना के समय संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो यह थे बी एन राव। आगे हम देख लेते हैं, तो अगला प्रश्न हमारा है, संघीय प्रकार के शासन का एक गंभीर दोष है। तो पृथकता का जो खतरा है यह संघीय प्रकार के शासन का एक गंभीर दोष है। लोकतांत्रिक केंद्रीकरण किसकी महत्वपूर्ण विशेषता है? तो यह समाजवादी राज्य की विशेषता है। भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई, तो भारत में एकल नागरिकता जो है यह इंग्लैंड से अपनाई गई। संविधान का कौन सा भाग नागरिकता के प्रावधानों से संबंधित है? तो हमारे भाग दो में नागरिकता जो है इसकी चर्चा की गई है। भारतीय संघवाद निकट है, तो भारतीय संघवाद हमारा कनाडा से लिया गया है। भारतीय संविधान ने सुदृढ़ केंद्र के साथ संघीय प्रणाली, तो संघीय प्रणाली हमारी कनाडा से ली गई है। भारतीय संविधान ने भारतीय महासंघ की योजना किसके संविधान से ली थी? तो यह कनाडा के संविधान से ली थी। जिस परि जिस प्रकार से प्रश्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं, सेम टू सेम वही यहाँ पे कॉपी कर दिया गया है। तो विधि का शासन संकल्पना कहाँ की संवैधानिक प्रणाली की एक विशेष विशेषता है? तो यह ब्रिटेन के संविधान की विशेषता है। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? तो हमारे जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं उन्हें भारत के संविधान का निर्माता माना जाता है। हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? तो अमेरिका के संविधान से। विश्व में सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? तो सबसे बड़ा और लिखित संविधान हमारे भारत का है। और अगर पूछा जाए कि सर्वप्रथम लिखित संविधान किसने बनाया, तो अमेरिका ने बनाया। किस राज्य के मामले में संसद संघीय सूची में दिए गए विषयों पर केवल राज्य से परामर्श करके ही विधि निर्माण कर सकती है? तो जैसा कि आपने हमने आपको बताया कि जम्मू कश्मीर पहले राज्य हुआ करता था और इसको विशेष राज्य का दर्जा मिला था, तो बिना इसके हस्तक्षेप के वहाँ के कानून में कोई भी बदलाव नहीं किया जा सकता था। तो अब आगे देख लेते हैं हमारी संघीय सूची में कितनी मदें, मतलब कि कितनी जो संघ सूची में विषय दिए गए हैं वो कितने दिए गए हैं? तो सत्तानवे विषय दिए गए हैं, जो वर्तमान में लगभग सौ विषय हो, अट्ठानवे हो चुके हैं या सौ विषय हो चुकी हैं। संविधान का अनुच्छेद 370 किस पर लागू होता था? तो यह जम्मू कश्मीर पर लागू होता था। कोई व्यक्ति भारतीय नागरिक नहीं होगा यदि वह स्वेच्छा से दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर चुका है। तो कोई व्यक्ति अगर स्वेच्छा से किसी दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर चुका है तो वह व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं होगा। स्थानीय सरकारें किसका आधार हैं? तो स्थानीय सरकारें लोकतंत्र का आधार हैं।
भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस संविधान से लिए गए थे? तो अमेरिका के संविधान से हमारा मूल अधिकार लिया गया है। प्रारंभ में कितने मौलिक अधिकार दिए गए थे? सात मौलिक अधिकार दिए गए थे, लेकिन आगे चल कर के उनमें से एक संपत्ति का अधिकार था जिसको चौवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से 1978 में हटा दिया गया। तो वर्तमान में हमारे मौलिक अधिकार सिर्फ छः हैं। संविधान की किस धारा के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे उच्चतम न्यायालय में उठा सकता है? तो जो हमारा धारा बत्तीस है, यानी कि अनुच्छेद बत्तीस, तो अनुच्छेद बत्तीस के तहत अगर भी अगर कोई भी अधि, मूल अधिकार का उल्लंघन होता है तो उसके तहत हम सीधे उच्चतम न्यायालय में यह मामला लेके जा सकते हैं और उच्चतम न्यायालय हमारे मामले की सुनवाई करेगा। एक रिट किसके द्वारा जारी की जाती है? कोई भी उच्च न्यायालय हो उसके द्वारा रिट जारी की जा सकती है। भारतीय संविधान में किस प्रकार के रिटों की व्यवस्था नहीं की गई है? तो व्यादेश और निषेध रिट की व्याख्या हमारे भारतीय संविधान में नहीं की गई है। उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रिटें जारी की जा सकती हैं? तो पाँच रिटें जारी की जा सकती हैं। भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। ये पेपर में पूछा गया कि भारतीय संविधान में जीवन का अधिकार क्या है, तो यह हमारा जीवन का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार नहीं रहा? तो चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में मोरारजी देसाई की जो सरकार थी या मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री हुआ करते थे, तो उन्होंने संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटा करके उसको कानूनी अधिकार बना दिया। चौवालीसवें संशोधन के अंतर्गत कौन सा विधिक अधिकार बन गया है? तो संपत्ति का अधिकार हमारा विधिक अधिकार बन गया है। भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार है, तो संपत्ति का अधिकार हमारा विधिक अधिकार है। संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से किसके शासनकाल के दौरान हटाया गया था? तो मोरारजी देसाई सरकार, अभी हमने ऊपर आपसे चर्चा की। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा कहा? तो अनुच्छेद बत्तीस को हमारे भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान की हृदय और आत्मा कहा है।
आगे हमारा है, कोई राज्य उन अधिकारों द्वारा जाना जाता है जिन्हें वह बनाए रखता है। तो यह किसका कथन है? तो लास्की का कथन है। मूल अधिकार भारतीय संविधान के किस भाग में स्थित है? तो भाग तीन में हमारा मूल अधिकार स्थित है। भाग दो में हमारी नागरिकता दी गई है। आगे देख लेते हैं। तो आगे हमारा है, प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है? तो प्रेस की स्वतंत्रता भाषण या स्वातंत्र का जो हमारा अनुच्छेद 19 है अनुच्छेद 19 का सब आर्टिकल एक में ही प्रेस की स्वतंत्रता निहित है। तो प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से मिलती है? देखिए आगे मिल भी गया, अनुच्छेद 19 में है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के सदस्यों के मौलिक अधिकारों को विशेष रूप से प्रतिबंधित किया जा सकता है? तो अनुच्छेद 33 के माध्यम से। भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों को मान्यता किस आधार पर दी गई है? तो धर्म के आधार पर दी गई है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य सब कब समाविष्ट किए गए? तो जब हमारा बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 हुआ, तब जाकर के मौलिक कर्तव्य को हमारे संविधान में समाहित किया गया। संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संशोधन द्वारा जोड़े गए? तभी हमने बताया बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के माध्यम से। और यह किसकी सिफारिश पर जोड़े गए थे? तो सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिश पर जोड़े गए थे। भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए हैं? तो जब 1976 में शामिल किए गए तो तब तो हमारे मौलिक कर्तव्य सिर्फ 10 कर्तव्यों को शामिल किया गया था, लेकिन 2003 में एक और संशोधन हुआ, तब अब जाके हमारे भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य 11 हो चुके हैं। मौलिक अधिकार निलंबित किए जा सकते हैं, तो मौलिक अधिकार हमारा राष्ट्रपति द्वारा निलंबित किए जा सकते हैं। भारतीय नागरिकों को मौलिक अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान। मौलिक अधिकारों पर यथोचित प्रतिबंध कौन लगा सकता है? तो हमारी संसद लगा सकती है। नागरिकों और विदेशियों दोनों को प्राप्त है, तो विधिक अधिकार जो हमारा है यह भारतीय भारतीयों को और विदेशियों दोनों को प्राप्त है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 19 प्रदान करता है छह स्वतंत्रताओं को। तो भारतीय संविधान जैसे हमारे स्वतंत्रता का अधिकार जो है तो इसमें छह स्वतंत्रताएँ निहित हैं। तो किसी धर्म विशेष के संवर्धन के लिए करों के भुगतान की अनिवार्यता से मुक्ति की गारंटी दी गई है, तो यह अनुच्छेद 27 के द्वारा मिली है। अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा पर किस अनुच्छेद में विचार किया गया है? इसका विचार अनुच्छेद उनतीस में किया गया है।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है? तो हमारा जो अनुच्छेद सत्रह है, यह अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है। कतिपय मौलिक अधिकार नहीं दिए जाते तो मौलिक अधिकार कुछ हद तक विदेशियों को नहीं दिए जाते। भारत में मूल अधिकार किस अधिकार के माध्यम से सुनिश्चित किए जाते हैं? तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो हमारा अनुच्छेद 32 है तो अनुच्छेद 32 के तहत हमको जो हमारा मूल अधिकार सुनिश्चित किया जाता है। मत देने का अधिकार किस कोर्ट से संबंधित है? तो यह हमारा राजनीतिक अधिकार है। भारत के संविधान में शामिल राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों की अवधारणा किसके संविधान से ली गई थी? तो यह आयरलैंड के संविधान से ली गई थी। भारतीय संविधान में राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिए गए थे? तो आयरलैंड के संविधान से लिए गए थे। भारतीय संविधान में शामिल नीति निदेशक सिद्धांत किसके संविधान से प्रेरित है? वही सेम प्रश्न है, आयरलैंड के संविधान से प्रेरित है। आगे अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि राजकीय नीति के निदेशक सिद्धांत किसी न्यायालय द्वारा लागू नहीं किए जा सकते? तो जो हमारा अनुच्छेद सैंतीस है, इसमें लिखा गया है कि जो हमारे मौलिक कर्तव्य, जो नीति निदेशक तत्व हैं, नीति निदेशक तत्वों को न्यायालय द्वारा नहीं लागू कराया जा सकता है, जब ये राज्य की इच्छा पर निर्भर हैं। भारत का कौन सा भाग राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों से संबंधित है? तो भाग चार जो है, यह हमारा नीति निदेशक तत्व या नीति निदेशक सिद्धांत, जिसको हम डीपीएसपी के नाम से जानते हैं, directive principle of state policy. ग्राम राज्य के माध्यम से राम राज्य के बारे में किसने कहा? तो आपको पता है महात्मा गांधी के वक्तव्य हैं। संविधान के किस संशोधन ने मौलिक अधिकारों की अपेक्षा राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को अधिक महत्वपूर्ण बना दिया? तो जो हमारा बयालीसवां संविधान संशोधन है, इसने राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत को मूल अधिकार से भी बड़ा बना दिया, महत्वपूर्ण बना दिया। लेकिन मूल अधिकार का हनन होने पर आप सीधे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जा सकते हैं, लेकिन राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों से इसकी सुनवाई आप किसी भी कोर्ट में इसके लिए नहीं जा सकते। संविधान के किस राज्य संशोधन से राज्य नीति के निदेशक संशोधनों को मौलिक अधिकार की प्रमुखता की स्थिति मिली? तो यह बयालीसवां संशोधन जो हमारा हुआ था 1976 में।
अब हम देख लेते हैं, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत को कल्याणकारी राज्य घोषित करने से संबंधित है? तो अनुच्छेद उनतालीस जो हमारा है, अनुच्छेद उनतालीस इसके माध्यम से कल्याणकारी राज्य घोषित करने की घोषणा की गई है। उपराष्ट्रपति पदेन अध्यक्ष है तो राज्यसभा का जो हमारा सभापति होता है, वही उपराष्ट्रपति हमारा होता है। तो उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। किसने दो पूर्ण अवधियों तक भारत के उपराष्ट्रपति का पद संभाला था? तो यस राधाकृष्णन जो हैं, जो सर्वपल्ली राधाकृष्णन हैं, इनको दो पूर्व, दो मतलब ये अपना उपराष्ट्रपति का पद दो बार पूर्ण किए थे। भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर लगातार बार कौन रह चुके हैं? तो दो बार लगातार हमारे यही डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन रह चुके हैं। जिस प्रकार से राष्ट्रपति हमारे राजेंद्र प्रसाद लगातार दो बार थे। आगे हमारा है, राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है? तो राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल चौदह सदस्यों को नामित किया जा सकता है। बारह लोकसभा में, दो दो लोकसभा में और बारह राज्यसभा में। राष्ट्रपति का जो भारत के राष्ट्रपति जो हैं या किसके अभिन्न भाग हैं? तो ये संसद के अभिन्न भाग हैं। संसद हमारा तीन भागों से मिलकर बना है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। राष्ट्रपति द्वारा संसद के लिए एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है? तो दो सदस्यों को नामित किया जा सकता है। हमारी जो संसद है तो लोकसभा में दो दो सदस्यों को नामित किया जा सकता है और राज्यसभा में बारह सदस्यों को। लेकिन अब जो लोकसभा में दो सदस्यों को नामित किया जा सकता था एंग्लो इंडियन को, यह प्रथा इस बार समाप्त कर दी गई है। भारतीय संविधान के अनुसार केंद्रीय मंत्री किसकी इच्छा रहने तक पद संभालेंगे? तो भारत के राष्ट्रपति की इच्छा पर इनका पद रहेगा। राज्यसभा के सदस्य का निर्वाचन कितनी अवधि के लिए होता है? तो राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं वह छः वर्ष के लिए निर्वाचित होते हैं। राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य नामित किए जाते हैं? तो बारह सदस्य नामित किए जाते हैं, जो चार क्षेत्रों से होते हैं। पहले वित्त आयोग का गठन हुआ था तो पहले वित्त आयोग का गठन हमारा उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग की नियुक्ति कितने वर्षों बाद की जाती है? तो पाँच वर्षों के बाद हमारे भारत में राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग की नियुक्ति की जाती है। वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करते हैं? तो वित्त आयोग की नियुक्ति हमारे राष्ट्रपति करते हैं। संघ लोक सेवा आयोग की सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। भारत के अटार्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति भारत के अटार्नी जनरल की नियुक्ति करते हैं। अटार्नी जनरल का अनुच्छेद कितना है? अनुच्छेद छिहत्तर। देश की सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर इन चीफ कौन है? तो जो सर्वोच्च कमांडर इन चीफ हमारे राष्ट्रपति हैं तीनों सेनाओं के। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से संबंधित चुनाव विवादों का समझौता करने का अधिकार उच्चतम न्यायालय को है। यह उनका कौन सा अधिकार है? तो मौलिक अधिकार है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से संबंधित अगर चुनाव का विवाद होता है तो यह सीधा उच्चतम न्यायालय में सुनवाई होती है। भारत का उपराष्ट्रपति होता है तो भारत का उपराष्ट्रपति अभी हमने आपको बताया राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है। भारत का पहला अराजनीतिक राष्ट्रपति कौन था? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, जो कि हमारे बहुत ही महान साइंटिस्ट हुआ करते थे। वे हमारे भारत के ऐसे राष्ट्रपति बने जिनका राजनीति में कोई रुचि नहीं था। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रीय आपात स्थिति घोषित कर सकता था? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत राष्ट्रीय आपात की घोषणा की जा सकती है। राष्ट्रपति ने अब तक अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपात की घोषणा की है? तो तीन बार राष्ट्रीय आपात की घोषणा की गई है। किस वर्ष में भारत के राष्ट्रपति ने आंतरिक अव्यवस्था के कारण आपात स्थिति लागू की थी? 1975 में जो हमारा आपातकाल लगाया गया था तो आंतरिक अव्यवस्था के कारण, यानी कि आंतरिक अशांति के आधार पर लगाया गया था। संवैधानिक प्रणाली के असफल हो जाने पर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन संविधान के किस धारा के अंतर्गत लागू होता है? तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में यह साफ साफ दिया गया है कि किसी भी राज्य में अगर शासन व्यवस्था असफल होती है तो वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाएगा। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे प्रस्तुत करता है? तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है और उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है। यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहे तो वह अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करेगा? तो उपराष्ट्रपति को करेगा।
यदि राष्ट्रपति अपने पद से त्याग पत्र देना चाहें तो वह किसे लिखकर ऐसा कर सकते हैं? तो उपराष्ट्रपति को। अब यह तीन प्रश्न एक ही प्रश्न है, लेकिन पूछने का तरीका अलग अलग है। तो ए, ए, जैसे कि एग्जामिनर देखते हैं कि किस पेपर में हमको किस लेवल का प्रश्न रखना है, उसी हिसाब से वो अपना प्रश्न सेट करते हैं। भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए नागरिक को कितनी आयु पूरी कर लेनी चाहिए? तो 35 वर्ष की आयु पूरी कर लेनी चाहिए। भारत के राष्ट्रपति पद के चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होती है? 35 वर्ष। अगर आप 35 वर्ष के हो चुके हैं तो राष्ट्रपति पद के चुनाव लड़ने के लिए आप उम्मीदवारी कर सकते हैं। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग की विधि जो अपनाई गई है वह कहाँ से अपनाई गई है? तो अमेरिका से अपनाई गई है। राष्ट्रपति की सेवानिवृत्त की आयु क्या है? तो हमारे संविधान में इसका कोई जिक्र नहीं है। न्यूनतम आयु 35 वर्ष दी गई, लेकिन अधिकतम आयु का इनके रिटायरमेंट की कोई आयु नहीं दी गई है। संसद के दोनों सदनों का संयुक्त सत्र कौन बुला सकता है? तो राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों का संयुक्त सत्र बुला सकते हैं और उन सदनों की अध्यक्षता हमारे लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। भारत में राष्ट्रपति कितनी बार वित्तीय आपात स्थिति की उद्घोषणा कर सकते हैं? तो अभी तक हमारे यहाँ वित्तीय आपातकाल की स्थिति कभी भी लागू नहीं हुई है। संविधान में कितने प्रकार के आपातकालों का प्रावधान है? तो तीन बार आपातकाल हमारे यहाँ लग चुके हैं। संविधान में आपातकालों का प्रावधान पूछा है तो हमारे यहाँ तीन प्रकार के आपातकाल हैं। राष्ट्रीय आपातकाल और एक हमारा राष्ट्रपति शासन जिसको राज्य आपातकाल बोलते हैं, और तीसरा है वित्तीय आपातकाल। भारत के राष्ट्रपति के पास आपात अधिकार हैं तीन प्रकार के, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। तो तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात है, तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात है, तीन सौ छप्पन में आप इसको राष्ट्रपति शासन या राज्य आपातकाल कह सकते हैं। राष्ट्रपति शासन या इसी को राज्य आपातकाल कह सकते हैं। और 360 में हमारा दिया है वित्तीय आपात। तो वित्तीय आपात तो हमारे भारत में अभी तक कभी नहीं लगा। राष्ट्रपति शासन ये राज्यों में अनगिनत बार लग चुका है और राष्ट्रीय आपात हमारे यहाँ तीन बार लग चुका है। तो आगे हम देख लेते हैं हमारा अगला प्रश्न।
राष्ट्रपति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत यह अधिकार प्राप्त है कि वह वित्तीय आपातकाल लागू कर दे? तो अनुच्छेद 360 के अंतर्गत राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त है। भारत में किस प्रकार की आपात स्थिति अभी तक केवल एक बार लागू की गई है? तो आंतरिक आपात की स्थिति एक बार लागू की गई है। उसके बाद हमारे संविधान में संशोधन कर दिया गया कि आंतरिक जो अशांति है उसके आधार पर हमारे यहाँ आपातकाल नहीं लगेगा जब तक कि सशस्त्र विद्रोह ना हो। भारत का राष्ट्रपति अपने पद पर पुनर्निर्वाचन के लिए कितनी बार खड़ा हो सकता है? तो जितनी बार चाहे वह खड़ा हो सकता है, संविधान में इसकी कोई चर्चा नहीं की गई है। भारतीय संघ के राष्ट्रपति के पास वही संवैधानिक अधिकार हैं जो ब्रिटिश राजा या रानी के पास हैं। केंद्र सरकार किसकी सिफारिशों के आधार पर भारत की समेकित निधि से राज्यों को अनुदान देती है? तो वित्त आयोग की सिफारिश पर। केंद्र और राज्य के बीच केंद्रीय संसाधनों के निर्णय पर परामर्श करने के लिए राष्ट्रपति द्वारा किस निकाय का गठन किया जाता है? तो राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग का गठन किया जाता है। संसद के दोनों सदनों के बीच गतिरोध की स्थिति में संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता हमारे लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। आगे हम देखते हैं, हमारा आगे अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति का अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू रहता है? तो राष्ट्रपति का जो अध्यादेश जारी होता है वो छह महीने के लिए लागू होता है। जैसे कि अध्यादेश राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के माध्यम से निकालते हैं? तो 123 के माध्यम से अनुच्छेद निकालते हैं और यह जो अध्यादेश निकालते हैं इसकी जो भी संसद से हमारा कानून बनता है उसकी शक्ति जितनी है उतनी शक्ति अध्यादेश के भी होती, लेकिन छः महीने के अंदर उसको हमारे संसद से पारित करवाना जरूरी होता अगर उसको पूर्ण रूप से कानून बनाना है तो। भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन है? तो हमारे राष्ट्रपति हमारे संवैधानिक अध्यक्ष हैं। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है संसद के सदस्यों द्वारा। तो हमारे जो संसद के सदस्य हैं उनके द्वारा हमारे भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है कि संसद द्वारा चलाया जा सकता है। संविधान के उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति के विरुद्ध अभियोग कार्यवाही किसमें शुरू की जा सकती है? तो संसद के किसी भी सदन में, चाहे लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, दोनों में कहीं पर भी शुरू की जा सकती है। भारत के उपराष्ट्रपति पर अभी महाभियोग किसके द्वारा लगाया जा सकता है? तो भारत के उपराष्ट्रपति पर अगर आपको महाभियोग चलाना है तो उसकी शुरुआत आपको सर्वप्रथम राज्यसभा में ही की जाएगी, क्योंकि हमारे भारत के उपराष्ट्रपति जो हैं वो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली कहाँ से ग्रहण की गई है? तो ब्रिटिश संविधान यानी कि ब्रिटेन से।
भारत सरकार के संसदीय रूप का विचार कहाँ से लिया गया है? तो ब्रिटेन से लिया गया है। भारतीय संसद के अपर हाउस को किस नाम से जाना है? तो राज्यसभा। भारत में संसदीय ढांचे के दो अस्थायी सदनों का नाम बताइए। तो लोकसभा और विधानसभा ये हमारे अस्थायी सदन होते हैं, जो प्रत्येक पाँच वर्ष पर विघटित होते हैं। राज्यसभा के सदस्य के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? तो राज्यसभा के सदस्य के लिए न्यूनतम आयु तीस वर्ष है और लोकसभा के न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष है। भारतीय संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करते हैं? तो राज्यसभा के सभापति। भारतीय संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता राज्यसभा के सभापति करते हैं। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट की समीक्षा करने वाली संसदीय समिति है लोक लेखा समिति। ये भारतीय संसद के जो संयुक्त सत्र की अध्यक्षता है हमारे लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं, ना कि सभापति करते हैं। ये तो हमारे ये गलत है, लोकसभा के अध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करते हैं, ना कि राज्यसभा के सभापति। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट की समीक्षा करने वाली संसदीय समिति है लोक लेखा समिति, जिसके अध्यक्ष विपक्ष के नेता होते हैं। संसद की लोक लेखा समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा। तो लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा लोक लेखा समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है और वह विपक्षी दल का नेता होता है। अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय संसद में लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो यह विपक्षी दल का नेता जो है वही हमारी लोक लेखा समिति का अध्यक्ष होता है। राज्यसभा के सदस्यों का सेवा काल कितना होता है? तो छह वर्ष होता है। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? तो वही प्रश्न है, छह वर्ष के लिए किया जाता है। नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? तो हमारा जो संसद है, संसद हमारा नागरिकता की शर्तें बनाता है। भारतीय संघ के नए राज्य की स्वीकृति कौन देता है? तो ये हमारी संसद देती है। आगे हमारा है, अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन की शक्ति किसे प्राप्त है? तो हमारे भारतीय संसद को प्राप्त है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, क्योंकि जो लोकसभा में हमारे प्रतिनिधि जाते हैं वो जनता के बीच से सीधे चुन कर जाते हैं। तो जो भी मंत्रिपरिषद हमारी बनती है वो हमारे लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से उत्तरदायी है तो मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है।
सरकार की मंत्रिमंडल प्रणाली की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो सरकार की मंत्रिमंडल प्रणाली की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है सामूहिक उत्तरदायित्व। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को भेजे गए विधेयक को पारित कर होना होता है उपस्थित सदस्यों के साधारण बहुमत से। तो संसद में कौन कौन से लोग शामिल होते हैं? अभी हमने आपसे चर्चा की राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, इन तीनों से मिलकर हमारी संसद बनती है। विधानमंडल का प्रमुख कर्तव्य क्या है? तो विधानमंडल का कर्तव्य है कानूनों का अधिनियमन करना। संसदीय शब्दावली में समापन से क्या आशय है कि संसद के सत्र का अंत हो गया है। ये हमारी संसदीय शब्दावली जो समापन है तो यह इसका अर्थ होता है संसद के सत्र का अंत। लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में प्रमाणित कौन करता है? तो जो हमारे लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं वे प्रमाणित करते हैं कि कौन सा विधेयक धन विधेयक है। आगे हमारा है, यह कौन तय करता है कि संसद में रखा जाने वाला कोई विधेयक विशेष धन विधेयक है या नहीं? या लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा बताया जाता है कि कौन सा विधेयक धन विधेयक है या नहीं है। केंद्रीय विधायक विधानमंडल का अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो विट्ठल भाई पटेल थे। विधायिका को किस प्रकार की सरकार में कार्यपालिका से अधिक प्राथमिकता मिलती है? तो संधि जो संसदीय सरकार है इसमें विधायिका को सरकार में कार्यपालिका से अधिक प्राथमिकता मिलती है। स्वतंत्र भारत की लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो जेवी मावलंकर थे। वही प्रश्न दोबारा पूछा गया, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष जेवी मावलंकर थे। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? जेवी मावलंकर, जिनका पूरा नाम गणेश वासुदेव मावलंकर था। संविधान सभा के अनुसार संसद के दोनों सदनों का अधिवेशन एक वर्ष में कम से कम कितनी बार बुलाना जरूरी है? तो दो बार बुलाना जरूरी है। संसद के किसी सदन के दो सत्रों के बीच कितने समय का अंतराल नहीं होना चाहिए? तो छः महीने से अधिक का अंतराल संसद के सदनों के बीच में नहीं होना चाहिए। किसी मंत्रिमंडल के किसी सदस्य द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव को जन महत्व का अविलंब मामला मानते हुए जो चर्चा की जाती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे स्थगित प्रस्ताव कहते हैं। यदि संसद किसी विशिष्ट उद्देश्य के लिए कोई समिति नियुक्त करे तो उसे कहते हैं तदर्थ समिति। मंत्री परिषद में क्या शामिल नहीं है? तो कैबिनेट सचिव जो है यह मंत्री परिषद में शामिल नहीं है।
आगे देख लेते हैं। आगे हमारा प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? तो केवल लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत किया जा सकता है। एक वर्ष तक राजस्व एकत्र करने का प्रस्ताव सरकार किस विधेयक द्वारा करती है? तो वित्त विधेयक के द्वारा राजस्व एकत्र करने का प्रस्ताव सरकार करती है। संविधान के कौन सी अनुसूची राज्यसभा में सीटों के बंटवारे का निर्धारण करती है? तो चौथी अनुसूची जो हमारी है संविधान की, तो संविधान के चौथी अनुसूची में राज्यों में सीटों के आवंटन का निर्धारण दिया गया है। किस सदन में अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? तो राज्यसभा का जो सदस्य नहीं होता है। भारतीय संसद की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? कि भारतीय संसद में हमारे राष्ट्रपति भी शामिल हैं, यही इसकी महत्वपूर्ण विशेषता है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया था? तो आयरलैंड के संविधान से लिया गया था। लोकसभा का कार्यकाल कितनी बार छह वर्ष तक बढ़ाया गया था? तो एक बार बढ़ाया गया था, जब हमारे यहाँ आपातकाल लगा था। राज्यसभा का कार्यकाल जो मूल संविधान के अंतर्गत पाँच वर्ष था, तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा बढ़ाकर कितना कर दिया गया? तो छह वर्ष अभी हमने बताया ऊपर। भारत में किसकी स्वीकृति के बिना कोई भी सरकारी खर्चा नहीं किया जा सकता? तो संसद के द्वारा, संसद की स्वीकृति के बिना कोई भी खर्चा नहीं किया जा सकता। लोकसभा के निर्वाच निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या हो सकती है, तो निर्वाचित सदस्यों की संख्या 550 हो सकती है और दो हमारे राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य हुआ करते थे, जिनको अब समाप्त कर दिया गया है। गैर धन विधेयक के संसद के हर सदन में कितने वाचन होते हैं? तो तीन वाचन होते हैं। इसके दौरान आधिक्य बजट की संस्तुति की जाती है। तो तेजी के दौरान जब हमारे अर्थव्यवस्था में तेजी की होती है तो आधिक्य बजट की संस्तुति की जाती है। संसद सदस्य संसद में अपनी सदस्यता गंवा देगा यदि वह सत्रों से निरंतर अनुपस्थिति रहे साठ दिन तक। अगर कोई भी सदस्य साठ दिन तक बिना बताए संसद से अनुपस्थित रहता है तो उसकी सदस्यता रद्द की जा सकती है। लोकसभा अध्यक्ष के वेतन और भत्ते कौन निर्धारित करता है? तो वेतन आयोग जो है यह हमारे लोकसभा के अध्यक्ष और वेतन भत्ते को निर्धारित करते हैं।
राष्ट्र, राष्ट्रीय कोष का अभिरक्षक कौन सा अंग है? तो विधानमंडल हमारे राष्ट्रीय कोष का अभिरक्षक है। हाउस ऑफ द पीपुल को लोकसभा का नाम किस वर्ष दिया गया? तो उन्नीस सौ चौवन में दिया गया। पहले अविश्वास प्रस्ताव और दूसरे अविश्वास प्रस्ताव के लिए कितना अंतर होना चाहिए? छः महीने का अंतर होना चाहिए। संसद और संविधान साधन नहीं है, विधिक न्याय के साधन नहीं है। लोकसभा आयोजित करने के लिए अपेक्षित गणपूर्ति कोरम क्या है? तो एक बटे दस। जब जब तक संसद में एक बटे दस तो हमारे लोकसभा या राज्यसभा में एक बटे दस सदस्य मौजूद नहीं होंगे, तब तक संसद की कार्यवाही नहीं शुरू की जा सकती। भारतीय संसद द्वारा विश्व संसदीय प्रणालियों में कौन सी अभिनव चर्चा प्रक्रिया समाविष्ट की गई है? तो शून्यकाल की प्रक्रिया समाविष्ट की गई है। आगे हमारा प्रश्न है, कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार देता है? तो दो सौ उनचास जो है, जो हमारा अनुच्छेद दो सौ उनचास है, इसके माध्यम से संसद को राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार प्राप्त है। वह प्रधानमंत्री कौन है जिन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान संसद के किसी भी अधिवेशन में भाग नहीं लिया? तो चौधरी चरण सिंह हैं, जिन्होंने संसद के अधिवेशन में भाग नहीं लिया। किसने कहा संसदीय लोकतंत्र का अर्थ है एक व्यक्ति और एक मत? तो यह हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं। मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? तो मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता हमारे प्रधानमंत्री करते हैं। भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु क्या है? तो 25 वर्ष है। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो योजना आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। वर्तमान में योजना आयोग को नीति आयोग के माध्यम से रिप्लेस कर दिया गया है। अब इसके स्थान पर नीति आयोग कर, काम करती है, जिसका थिंक काम करना है कि ये थिंकिंग बॉडी है। भारत में अवशिष्ट शक्तियाँ निहित हैं, केंद्रीय सरकार में निहित हैं। संसदीय प्रकार की सरकार में वह बराबर वालों में पहला होता है, वह कौन है? तो प्रधानमंत्री हैं। किसने प्रधानमंत्री को समकक्षों में प्रथम कहा है? तो मोरले ने कहा है। मंत्रिमंडलीय तानाशाही का विचार किसकी देन है? तो यह म्यूर की देन है। किसने मंत्रिमंडल पद्धति को राज्य रूपी जहाज़ का स्टीयरिंग व्हील कहा है? तो म्यूर ने कहा है। भारत में प्रधानमंत्री तब तक अपने पद पर रहता जब तक उसे प्राप्त है लोकसभा का विश्वास मत। जब तक लोकसभा का विश्वास मत प्राप्त है, तब तक ही प्रधानमंत्री अपने पद पर बने रह सकते हैं। वह प्रधानमंत्री कौन था जिसने संसद में मतदान द्वारा अपदस्थ कर दिया था? तो बीपी सिंह ऐसे प्रधानमंत्री रहे हैं।
हमारे भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो उप प्रधानमंत्री हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, जो कि गृह मंत्री के रूप में थे। किसी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की पेंशन प्रभारित की जाती है भारत की संचित निधि से। राष्ट्रीय विकास परिषद में कौन शामिल होते हैं? तो राष्ट्रीय विकास परिषद में सभी राज्यों के मुख्यमंत्री शामिल होते हैं। राष्ट्रीय एकता परिषद एनआईसी का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होते हैं। औपनिवेशिक भारत में एक संघीय अदालत की स्थापना किस अधिनियम के अंतर्गत की गई थी? तो 1935 के अधिनियम के अंतर्गत की गई थी। भारत के मुख्य न्यायमूर्ति उस समय सरोज होमी कपाड़िया थे, लेकिन इस समय हमारे कौन से न्यायमूर्ति हैं? तो चंद्रचूड़ जी हैं। तो कौन से चंद्रचूड़ हैं ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। वाई बी चंद्रचूड़ हैं या डी एन चंद्रचूड़ हैं। भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति हमारे राष्ट्रपति करते हैं। उच्चतम न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? तो यह फातिमा बीबी जी थी। भारत के महान्यायवादी को कहाँ पर सुनवाई करने का अधिकार है? तो भारत का कोई भी न्यायालय हो, वहाँ पर भारत के न्यायवा न्यायवादी जो हैं, तो भारत के महान्यायवादी को सुनवाई का अधिकार भारत के किसी भी न्यायालय में है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की अवधि कितनी है? छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक। जो भी पहले हो, अगर छः वर्ष उनका कार्यकाल पूरा हो गया तब भी उनकी अवधि समाप्त हो जाएगी, या पैंसठ वर्ष के हो गए तब भी। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु तक अपने पद पर बने रह सकते हैं? तो वह पैंसठ वर्ष की आयु तक। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की अधिवर्षिता आयु क्या है? तो यह है पैंसठ वर्ष। भारतीय संविधान की अंतिम व्याख्याता कौन है? हमारा सर्वोच्च न्यायालय संविधान की व्याख्या करता है। संविधान की व्याख्या कर, कौन करता है? तो संविधान की व्याख्या हमारी न्यायपालिका यानी कि सर्वोच्च न्यायालय करती है। भारतीय संविधान का अभिरक्षक कौन है? तो भारत का मुख्य न्यायाधीश हमारे भारतीय संविधान के अभिरक्षक हैं। भारत के उच्चतम न्यायालय की केंद्र और राज्यों के बीच विवाद का निपटारा करने की शक्ति किसके अंतर्गत है? तो मौलिक अधिकारिता के अंतर्गत है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते किसे प्रभारित किए जाते हैं? तो भारत की संचयी निधि पर।
उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए कम से कम कितने वर्ष की उच्च न्यायालय में अधिवक्ता के रूप में वकालत का अनुभव होना चाहिए? तो 10 वर्ष का अनुभव होना चाहिए। उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीशों के लिए कहाँ पर वकालत करने की मनाही है? तो भारत के किसी भी न्यायालय में वकालत करने की मनाही है। उच्चतम न्यायालय में कितने न्यायाधीश हैं? तो तीस हुआ करते थे। इस समय हमारे यहाँ तैंतीस न्यायाधीश और एक मुख्य न्यायाधीश, चौंतीस न्यायाधीश वर्तमान में हमारे यहाँ हैं। उच्चतम न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश के अलावा अधिकतम कितने न्यायाधीश हो सकते हैं? तो उस समय 25 थे, लेकिन संविधान में संशोधन करके अब हमारे जो हैं तैंतीस और एक एक मुख्य न्यायाधीश और एक तैंतीस जो अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति हो सकती है। राज्य के लिए एक निर्वाचन याचिका का निर्माण करने का अधिकार किसको है? तो उच्च न्यायालय को है। न्यायपालिका का मुख्य कार्य क्या है? तो न्यायपालिका का मुख्य कार्य है कानून का न्याय का निर्णय करना। न्यायपालिका द्वारा बनाए गए कानून को कहते हैं निर्णय विधि। सबसे पहले किस उच्च न्यायालय ने घोषणा की थी कि बंद असंवैधानिक है? तो जो बंद होता है कि लोग कह देते हैं कि आज भारत बंद रहेगा या ये बंद रहेगा, तो केरल उच्च न्यायालय ने यह घोषणा की कि बंद जो है यह असंवैधानिक है। उच्चतम न्यायालय ने किस मामले में भौतिक अधिकारों की प्रमुखता राज्य नीति के निदेशक सिद्धांतों से ऊपर स्थापित की? तो गोलकनाथ गोलकनाथ का जो मामला था उसको भौ जो है राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों से ऊपर स्थापित किया। उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है यदि सत्र न्यायालय ने दंड दिया हो। सात वर्ष से अधिक का दंड अगर सत्र न्यायालय ने दिया है तो आप उच्च न्यायालय में अपील कर सकते हैं। भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरीक्षण आधारित है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया पर। अंतिम अपीलीय न्यायालय कौन सा है? तो अंत, अंतिम जो अपीलीय न्यायालय है यह हमारा उच्चतम न्यायालय है। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण को निर्णय को उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है? तो 323 ए के माध्यम से उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है। जिला न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो यह राज्य के राज्यपाल के द्वारा की जा सकती है। भारत के नियंत्रक महान लेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है।
सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश जो हैं ये किस आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? तो पैंसठ वर्ष की आयु में। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो छह वर्ष का होता है। भारतीय महानियंत्रक और महालेखा परीक्षक किसके लिए एक मित्र, दार्शनिक और मार्गदर्शक के रूप में कार्य करते हैं? तो लोक लेखा समिति के रूप लिए। केंद्रीय सरकार का उच्चतम सिविल अधिकारी कौन है? तो मंत्रिमंडल सचिव जो है यह केंद्रीय सरकार का उच्चतम सिविल अधिकारी होता है। देश में पंचवर्षीय योजनाओं का अनुमोदन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा? तो राष्ट्रीय विकास परिषद है। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की पीठ कहाँ पर स्थित है? तो जबलपुर में स्थित है। संसद में अपनी राय देने के लिए किस अधिकारी को आमंत्रित किया जा सकता है? तो भारत के महान्यायवादी को आमंत्रित किया जा सकता है। कौन सा आयोग संवैधानिक उपबंधों द्वारा स्थापित नहीं है? तो योजना आयोग। आगे है, भारत का योजना आयोग है तो यह एक असंवैधानिक निकाय है। योजना आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1950 में की गई थी। संघ लोक सेवा आयोग के किसी सदस्य को हटाया जा सकता है राष्ट्रपति के द्वारा। संघ लोक सेवा आयोग अखिल भारतीय सेवा कार्मिकों का चयन करता है। भारत में आम चुनाव किस सिद्धांत पर आधारित हैं? प्रादेशिक प्रतिनिधित्व पर आधारित हैं। चुनाव आयोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत स्थापित किया गया है? तो चुनाव आयोग जो है यह अनुच्छेद 324 पे आधारित है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद निर्वाचन आयोग से संबंधित है? तो वही चुनाव आयोग या निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324 में है, निहित है। भारत की संसद द्वारा दल विरोधी, दल बदल विरोधी कानून किस वर्ष में पारित किया गया? तो 1985 में पारित किया गया और इसको दसवीं अनुसूची में स्थान दिया गया। दसवीं अनुसूची में दल दल बदल विरोधी कानून को रखा गया। मताधिकार से क्या अभिप्राय है? तो मताधिकार से अभिप्राय है वोट देने का अधिकार। भारत के किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई? तो इकसठवें संविधान संशोधन के माध्यम से 21 वर्ष की आयु से घटाकर 18 वर्ष की आयु कर दी गई। भारत में नागरिकों के लिए निर्धारित मत देने की न्यूनतम आयु कितनी है? अट्ठारह वर्ष है। 2004 में चुनी गई लोकसभा वह चौदहवीं लोकसभा थी।
विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों के लिए निर्वाचन पर व्यय की अधिकतम सीमा फरवरी 2011 में बढ़ाकर की गई 16 लाख की गई थी। राष्ट्रीय राजनीतिक दल वह होता है जिसने पड़े कुल मतों का छह प्रतिशत प्राप्त कर लिया हो, चार या अधिक राज्यों में। तो राष्ट्रीय राजनीतिक दल वह होता है जिसने पड़े कुल मतों का छह प्रतिशत प्राप्त कर लिया हो। चार या उससे अधिक राज्यों में प्राप्त किए हों तो उसको राष्ट्रीय राजनीतिक दल घोषित किया जा सकता है। किसी राजनीतिक दल को पंजीकृत दल की स्थिति पाने के लिए कम से कम कितने प्रतिशत मत पाने चाहिए? तो छः प्रतिशत मत पाने चाहिए। संसद के चुनाव में मत देने का अधिकार हमारा कानूनी अधिकार है। किसी दल ने दो वर्ष में समय से दो प्रधानमंत्री दिए तो जनता दल ने। भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन थे। तो भारत के जो हमारे प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे वो सुकुमार सेन थे। भारत के पहले चुनाव आयुक्त वही हमारा प्रश्न है डॉक्टर सुकुमार सेन। भारत का दूसरा मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन? के बी के सुंदरम। अगला प्रश्न है, श्री एन गोपाल स्वामी को सेवानिवृत्ति के बाद मुख्य चुनाव आयुक्त का पद किसने संभाला है? तो नवीन चावला ने संभाला है। मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा। मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल के करते हैं। राज्यपाल को पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? तो राज्यपाल को पद की शपथ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा दिलाई जाती है। राज्य की वास्तविक कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? मुख्यमंत्री के द्वारा किया जा सकता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मुख्यमंत्री के कार्यों को परिभाषित किया गया है? तो अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में मुख्यमंत्री के कार्यों को परिभाषित किया गया है। भारत में किस राज्य में महिला मुख्यमंत्री कभी नहीं बनी? महाराष्ट्र में कभी भी महिला मुख्यमंत्री नहीं बनी। किसी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? तो महाधिवक्ता होता है। राज्य विधानसभा तथा लोकसभा में महिलाओं के लिए आरक्षण बिल में कितने आरक्षण की बात कही गई है? तो तैंतीस प्रतिशत। प्रथम भाषाई राज्य किसे बनाया गया था? तो ये आंध्र प्रदेश को बनाया गया था। आगे देखते हैं हमारा अगला अगला प्रश्न है, वह पहला राज्य कौन सा है जिसने परिसीमन के अधीन मतदान कराया? या मतदान है कर्नाटक ने। राज्यों को भाषाई आधार पर कब पुनर्गठित किया गया था? 1956 में। किस वर्ष में भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया गया? वही प्रश्न 1956 में।
किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू और कश्मीर को भारतीय संविधान द्वारा विशेष दर्जा दिया गया? तो अनुच्छेद 370 के माध्यम से दिया गया था। कौन सा स्थानीय सरकार का मामला न है? कानून व्यवस्था स्थानीय सरकार का मामला नहीं है। राज्य सरकार के संबंध में स्थानीय सरकार किसका प्रयोग करती है? तो प्रत्यायोजित प्राधिकार का प्रयोग करती है। राज्य की विधान सभाओं में सदस्यों की अधिकतम संख्या निर्धारित की गई है तो 500। विधानसभाओं में सदस्यों की अधिकतम संख्या कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है, जिसमें 403 विधानसभा सदस्य हैं। राजस्थान में वर्ष 2013 में कुल विधानसभा क्षेत्र कितने थे? तो वर्तमान में भी 200 हैं। दिल्ली में कुल कितनी विधानसभा सीटें हैं? सत्तर प्रतिशत हैं, सत्तर विधानसभा सीटें हैं और यहाँ पे 10 प्रतिशत मंत्री बन सकते हैं। राज्यपाल गवर्नर द्वारा जारी किया गया अध्यादेश किसके द्वारा अनुमोदन के अधीन है? तो राज्य विधानमंडल। राज्य विधानमंडल के अनुमोदन के बिना राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू होता है? तो छह सप्ताह के लिए। राज्यपाल द्वारा राज्य विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने सदस्य नामित किए जाते थे? तो एक शामिल किए जाते थे, जिसको अब समाप्त कर दिया गया है। संविधान में किस पर महाभियोग चलाने के लिए कोई प्रावधान नहीं है? तो राज्यपाल पर महाभियोग चलाने का कोई प्रावधान नहीं है। ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने काम पे रहते हैं। वर्ष 2000 में संसद द्वारा कानून पारित किए जाने के बाद मध्य प्रदेश से काट कर बनाए गए राज्य का क्या नाम है? छत्तीसगढ़ है। किस राज्य का नाम हाल ही में परिवर्तन किया गया? उड़ीसा का नाम परिवर्तन करके ओडिशा किया गया। किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य विधान परिषद बनाई या समाप्त की जा सकती है? अनुच्छेद 169 के माध्यम से। राज्य विधानसभा में धन विधेयक किसकी पूर्व अनुमति से प्रस्तुत किया जा सकता है? तो राज्य के राज्यपाल के द्वारा धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो श्रीमती सरोजिनी नायडू थी। कौन राज्य योजना बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं? तो मुख्यमंत्री करते हैं। संविधान बनने के समय जो क्षेत्र नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी के नाम से जाना जाता है वह है अरुणाचल प्रदेश। तो एन ई एफ ए नेफा जिसको आप कहते हैं, ये अरुणाचल प्रदेश राज्य को कहा जाता था। भारतीय संविधान की सीमावर्ती सूची की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? तो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। भारत के संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो बारह अनुसूचियां हैं। हमारे संविधान में आर्थिक आयोजना शामिल है समवर्ती सूची में।
भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषाओं की संख्या है बाईस। भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएँ हैं? बाईस भाषाएँ हैं। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषाएँ बाद में जोड़ी गई थी? तो सिंधी, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली। बाकी सभी जानकारियाँ आपको हमने एक स्पेशल वीडियो संविधान का बनाया, उसमें आपको एक अनुच्छेद नंबर एक से लेकर तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद तक भाषाएँ, प्रतीक चिन्ह सभी चीज़ें बताई गई हैं। भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन का संबंध किससे है? तो पंचायती राज से है। किस संवैधानिक संशोधन ने पंचायती राज संस्था को स्थापित किया? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से। अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय संविधान के किस संशोधन ने नगरीय स्थानीय सरकारों को संवैधानिक दर्जा दिया था? तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन जो हमारा हुआ था, इससे नगरीय निकाय बनाया गया। अभिव्यक्ति ग्राम सभा सही रूप में निरूपित करती है पंचायत के लिए निर्वाचक मंडल के रूप में। भारत में पंचायती राज प्रणाली संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो अनुच्छेद 40 में दी गई है पंचायत हमारी। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों के गठन का निर्देश देता? तो अनुच्छेद 40 निर्देश करता है। भारत में त्रिस्तरीय पंचायत राज प्रणाली का प्रस्ताव किसने दिया था? तो बलवंत राय मेहता समिति ने। पंचायत समिति किसके प्रति अपने कार्यों के लिए जवाब देती है? तो जिला परिषदों के लिए जवाबदेह होती है। वर्ष 1977 में किसकी अध्यक्षता के अंतर्गत पंचायत राज की जाँच करने के लिए एक सरकारी समिति नियुक्त की गई थी? तो अशोक मेहता समिति। किस समिति या आयोग ने केंद्र और राज्य संबंध की जाँच की? तो सरकारिया आयोग ने। पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? तो आंध्र प्रदेश और राजस्थान में। राजस्थान पहला राज्य है जिसने स्थानीय स्वशासन प्रारंभ किया। लोकतंत्रीय विकेंद्रीकरण का आशय है स्थानीय सरकार। स्थानीय स्वशासन संस्था से निर्वाचित पदधारकों को हटाने का आह्वान प्रावधान कहाँ लागू किया गया? तो मध्य प्रदेश में। किसने यह कहा है कि कोई भी राजनीति धर्म से रहित नहीं है? तो गांधी जी ने कहा। संघ लोक सेवा आयोग को रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करनी होती है? तो राष्ट्रपति को।
अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग किस वर्ष में बनाया गया था? तो उन्नीस सौ बानवे में बनाया गया था। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद 335 के माध्यम से। महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय नीति किस वर्ष में अपनाई गई थी? तो 2001 में अपनाई गई थी। भारत में सूचना का अधिकार कब आया? तो 15 जून 2005 को हमारा आरटीआई एक्ट आया। रूसी क्रांति का प्रारंभ किस शहर से हुआ? तो रूसी क्रांति का प्रारंभ सेंट पीटर्सबर्ग से हुआ। चीन की मुक्ति के समय चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का अध्यक्ष कौन था? माओ जिडोंग था। त्रिभाषा सूत्र की सिफारिश किस समिति ने की थी? तो कोठारी समिति ने की थी। यूएसए का राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति किस प्रकार करता है? तो सीनेट की सहमति से करता है। किस तंत्र में कुल लोग अधिक लोगों पर शासन करते हैं? तो अल्पतंत्र में। संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देशों ने विश्व शांति तथा उसकी सुरक्षा की प्राथमिक ज़िम्मेदारी किसे सौंपी है? सुरक्षा परिषद को सौंपी है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य की कार्यावधि कितनी होती है? तो दो वर्ष होती है। कितने देश यूएन जनरल असेंबली के सदस्य है? तो एक सौ तिरानवे सदस्य हैं। इसमें हमारा भारत भी शामिल है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या पंद्रह है, इसमें भारत की तरफ़ से दलवीर भंडारी हैं। पंचशील के सिद्धांतों का प्रस्तावक कौन था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। सरकार किसकी एजेंसी है? तो सरकार राज्य की एजेंसी है। राज्य के अधीन क्या है? तो राज्य के अधीन आंतरिक एवं बाह्य दोनों संप्रभुता है। अब आगे हम देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, स्वतंत्रता को किस प्रकार सीमित किया जा सकता है? तो विधि बना करके स्वतंत्रता को सीमित किया जा सकता है। दल रहित लोकतंत्र के पक्ष में कौन था? तो जयप्रकाश नारायण थे। कौन सा देश एक दलीय प्रणाली अपना रहा है? तो चीन है, जहाँ पर सिर्फ़ एक दल की सरकार चलती है। लोकपाल का विस्तार कहाँ से लिया गया? तो स्कैंडिनेवियाई देश से लिया गया है। लोकतंत्र की सफलता निर्भर करती है आलोचना के अधिकार पर। लोगों की सहमति का अर्थ क्या है? तो अधिकांश लोगों की सहमति ही लोगों की सहमति मानी जाती है। एकात्मक संरचना और अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली रूप वाले देश का एक उदाहरण है फ्रांस। आमतौर पर सिद्धांत और व्यवहार के बीच यहाँ पर बड़ा अंतर देखा जाता है तो सरकार का संसदीय स्वरूप में यह अंतर देखा जा सकता है। सार्वजनिक पद का अधिकार है, राजनीतिक अधिकार है।
किसी देश में वित्त विधेयक विधानमंडल के ऊपरी सदन में पेश किया जाता है तो जर्मनी में पेश किया जाता है। प्रक्रियात्मक मामलों पर सुरक्षा परिषद के निर्णय सदस्यों के सकारात्मक पदों द्वारा, मतों द्वारा लिए जाते हैं तो नौ जो हैं। आदर्शवाद का जनक किसे माना जाता है तो प्लेटो को आदर्शवाद का जनक माना जाता है। डेमोक्रेसी शब्द किस भाषा से लिया गया है तो ग्रीक भाषा से लिया गया है। राज्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया तो मैकियावेली ने किया। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, यह कथन अरस्तु का है। राजनीति शास्त्र को अयथार्थ शास्त्र किसने कहा है तो ब्राइस ने कहा है। जो व्यक्ति किसी स्टेट में नहीं रहता वह या तो संत होता है या पशु, या किसके मत है तो यह अरस्तु का मत है। मुक्ति सामान्य इच्छा शक्ति का पालन करता करने में है, यह किसने कहा था तो रूसो ने कहा था। यह कथन किसका है कि मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है लेकिन सदा जंजीर से बंधा रहता है, तो यह रूसो का कथन है। भारत की आत्मा गांव में निवास करती, यह हमारे महात्मा गांधी जी का कथन है। आगे है, ओह असम्मानीय लोकतंत्र में मुझे तुमसे प्यार है, यह वक्त किसकी है तो यह कारपेंटर की उक्ति है। किसने कहा था अच्छा नागरिक अच्छा राज्य बनाता और बुरा नागरिक बुरा राज्य बनाता है तो प्लेटो। सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा किस देश की देन है तो इंग्लैंड की देन है। संसार में सबसे पहली प्रधानमंत्री किस देश की थी तो श्रीलंका की थी। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद किस सिद्धांत के साथ जुड़ा हुआ था तो साम्यवाद से जुड़ा हुआ है। कौन सा देश अब अब भी राजा द्वारा शासित है तो सऊदी अरब है। सीबी सीटीबीटी व्यक्त करता है शस्त्र नियंत्रण उपाय को। जन इच्छा की संकल्पना का समर्थन किया था रूसों ने किया था। संयुक्त राष्ट्र की नवीनतम सरकारी भाषा अरबी है। संयुक्त राष्ट्र की छह आधिकारिक भाषाएं हैं जिनमें नवीनतम भाषा अरबी है। पिछला एशिया पैसिफिक आर्थिक सहयोग शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था तो सिडनी में हुआ था। अगला प्रश्न है, लोकतंत्र के दो रूप होते हैं तो कौन कौन से है? एक प्रत्यक्ष लोकतंत्र, एक अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण क्या है तो ग्राम सभा हमारा प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है। लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास के लिए कौन सा कारक आवश्यक है तो व्यक्तिगत अधिकारों के प्रति सम्मान या लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास के लिए प्रमुख कारक है। छाया मंत्रिमंडल किसकी प्रशासनिक व्यवस्था की विशिष्टता है तो ब्रिटेन की विशेषता है। छाया मंत्रिमंडल की रीति कहाँ शुरू हुई थी तो ग्रेट ब्रिटेन में शुरू हुई थी। सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था तो 2005 में पारित हुआ था। लोकसभा और राज्यसभा में लोकपाल बिल और अधिक सख्त संशोधनों के साथ कब पारित हुआ तो 2013 में पारित हुआ।
भारतीय दंड संहिता आईपीसी की कौन सी धारा समलैंगिक, ले लंपट, उभयलैंगिक या परालैंगिक, जिसको आप एलजीबीटीक्यू समुदाय से संबंधित है, तो तीन सौ, इसकी धारा है तीन सौ सतहत्तर। मंडल आयोग रिपोर्ट किससे संबंधित है? तो मंडल आयोग अन्य पिछड़े वर्गों से संबंधित है। किसी राज्य के अंदर बोडोलैंड प्रादेशिक परिषद का एक स्वायत्त शासी निकाय बनाया गया था तो असम में बनाया गया था। किस वर्ष तक भारत में एक पार्टी का प्रभुत्व था? 1977 तक। भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला संधि पर हस्ताक्षर किए जाने का वर्ष है उन्नीस सौ बहत्तर। जब भारत और रूस के बीच मैत्री सहयोग की संधि पर हस्ताक्षर किए गए तब रूसी नेता कौन थे? लियोनिड ब्रेजनेव थे। राजनीति और नीतियों से व्युत्पन्न शब्द इंद्रधनुषी गठबंधन शब्द किसने दिया? तो बराक ओबामा, जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति थे। मत पत्रों को सबसे पहले प्रयोग किया गया था तो प्राचीन यूनान में। केंद्रीय पर्यावरण नियंत्रण बोर्ड किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो पर्यावरण और वन मंत्रालय के अंतर्गत आता है। कार्ल मार्क्स द्वारा लिखित है तो कार्ल मार्क्स की पुस्तक है दास कैपिटल। स्विट्जरलैंड में प्रधान प्रत्यक्ष विधान में क्या होता है? तो सहज समृद्धि होती है। स्विस राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो एक वर्ष का होता है। यह किसने कहा था कि एडोल्फ हिटलर जर्मनी है और जर्मनी एडोल्फ हिटलर है। जो हिटलर के लिए वचनबद्ध है वह जर्मनी के लिए वचनबद्ध है। तो यह आर हेस ने कहा था। फासिज्म का विश्वास इस सिद्धांत को लागू करने में है कि तानाशाही है। जर्मनी में नाजीवाद की वकालत किसने की? तो एडोल्फ हिटलर ने की। संविधान सभा में हमारे राष्ट्रीय गान कब अपनाया गया? तो 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया। भारत की संसद ने पर्यावरण संरक्षण बिल इस वर्ष पारित किया, 1986 में पारित किया। तो हमारा प्रश्न आज यहीं पे समाप्त होता है। और भी संविधान की रोचक क्लास देखने के लिए हमारा प्लेलिस्ट बना है संविधान का, उसमें आप देख सकते हैं, उसमें काफ़ी वीडियो पड़े हुए हैं। अगर आपने इन सभी वीडियो को देख लिया तो आपको भारतीय संविधान में कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगी।